तो उधर HEC के कर्मचारियों का आक्रोश जो है वो बढ़ता जा रहा है। स्थिति यह है कि पिछले 10 महीनों से भी अधिक समय से इन्हें वेतन ही नहीं मिला है। अब ऐसे में आलम यह है कि कर्मचारी आर पार के मूड में अब नजर आ रहे हैं। उन्होंने सीधे सीधे कह दिया है कि उन्हें केंद्र सरकार से कोई उम्मीद नहीं है। ऐसे में अब राज्य सरकार को HEC कारखाना चलाने की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। इसी कड़ी में HEC के यूनियनों ने अपनी बात रखते हुए मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपा है। तो समझिए कि स्थिति यह है कि जहां भारत मेक इन India का झंडा बुलंद करना चाहता है और दूसरी तरफ झारखंड में मौजूद एशिया के सबसे बड़े कारखाने को लेकर केंद्र सरकार में कोई दिलचस्पी है ही नहीं। तो बता दें कि अभी 1600 करोड़ का कार्यादेश मिला है, लेकिन पूरी नहीं होने के कारण HEC में कामकाज पूरी तरीके से ठप है। भारत सरकार की ओर से इसे बचाने की कोई पहल तक नहीं की जा रही है और कारखाने की पूंजी भी मुहैया नहीं कराई जा रही है।
ये लड़ाई का अंतिम पड़ाव रांची के लिए अंतिम पड़ाव है। बीजेपी कार्यालय पर जाकर के संडे के दिन उनके कार्यालय को घेर करके हम लोग बैठ जाएंगे कि या तो तो चित करो या पट करो, लेकिन रोज रोज से गाली हमको मत सुनवाओ दुकानदार से। एक ही दिन जितना गाली देना है या तो बंद कर दे, और नहीं तो चलाना है तो ठीक से चला। सरकार तेरी है, कारखाना तेरा है, हम लपट तो नहीं जानते। उनको सम्मान देते हैं, उनके कार्यालय का घेराव निश्चित तौर पर अभी हम डेट नहीं बताएंगे, लेकिन उस संडे को ही होगा, इस संडे को नहीं तो अगला ना अगला संडे को होगा। लेकिन उनके कार्यालय पर पहले नोटिस देंगे कि हम आपके सभी नेताओं से बात करना चाहते हैं, हमको कन्विंस कीजिए कि मेरी बीमारी क्या है, आपकी सरकार की बीमारी क्या है, कौन इंजेक्शन से हमारा रोग ठीक होगा, या हमको मृत्युदंड दीजिएगा तो वो भी आप कबूल कर लीजिए। एक अंतिम।